Dear students, Welcome back to another video. आज हम पढ़ने वाले हैं Burmese Invasion of Assam का Part 2. यहां हम पढ़ेंगे Causes of the Burmese Invasion, यानि Burmese ने Assam को, A Home Kingdom को किस वज़े से Invasion किया, यानि हमला किया. इस Cause में Burmese Invasion में पुर्णानन्दा बुरा गुहाई का क्या importance रहा है, इसके बारे में परेंगे. पुर्णानन्दा बुरा गुहाई जो है, अपने lifetime में एक mark बना दिया था, अपने administration चलाने पर. जब वो administration चल रहा था, वहाँ पर उसने mark दिया है. वो जब administration चला रहा था, उसी दोरान, माउमारिया रेवलियन भी हुआ था, जब गुहाटी के capital से उसको भागना परा. जब गुहाटी से भागा, तो उस टाइम पे आहुम एम्पायर का सारा responsibility सिप पुर्णानन्दा बुरा गुहाई के उपर में आ गया. वो एक despotic और arrogant नेचर का king था, despotic यानि powerful, arrogant मतलब की community, जिसको countryman पसंद नहीं किया था. लेकिन इडवर्ट गयत ने, जो माउमरियर रेवलियन था, उसको काबू में लाने की वज़े से, बुरा गुहाई को एक peace and order में लाने की वज़े से, रेश्टोर कर पाने की वज़े से, उसको एक successful, powerful ruler की तोड़ पर भी माना था, यानि उसके support भी वो बात किया था. पुर्णाननद बुरा गुहाई, वो chief था, आहोम, जो administrative था, उसको चलाने पर वो chief था, लेकिन वहाँ पर वो peace और order भी अपने country में ला पाया, पर उसका जो शाशनकाल था, उस time का जो ruling था, उस ruling के दोरा नहीं, उसका एक debate सा रहा, उसका policies को लेकर, या उसका strength को लेकर, कि वो आहोम मोनार्की के उपर मतलब किस तरह का शाशनकिया, वो एक debate का विशे बन गया था, क्योंकि उस समय जो economic condition था people का, वो बहुत ही खराब हो गया था, इसी वज़े से जो official section था, आहोम kingdom में, वो बुरा गोहाई से unhappy रहा, लेकिन वो लोग openly dissatisfaction होने के वावजूद भ मन ही मन वो लोग खरा पया था, लेकिन वो बोल नहीं पा रहा था, सर्गोदेव गोरिनर सिन्हा जो है, वो एक साल के अंदर ही, ओफिस का मतलब जो गड़ी समाल रहा था, उसके एक साल के अंदर ही उसका देत हो गया, लेकिन पूर्नानंद बुरा गोहाई ने इस बात को इस बात को पब्लिकली ओपेंली नहीं बताया गया कि सर्गोदेव मर चुका है, लेकिन वो बरे चालाकिक के साथ जो छोटा राजा था, यानि कमलेस्वर सिन्हा आखुम का थ्रोन पर उसको संभालने पर गड़ी में बिठा दिया, और साथी जो कमलेस्वर सिन्हा था, वो उसके हाथों में एक पपेट सा हो गया, पपेट यानि पुर्ना नंदा बुरा गौहाई के वगर वो कुछी ने कर पा रहा था, उसके मुताविक वो जो भी बोलता है, उसके मुताविक अपना राजशाशन कर रहा था, फिर से कमलेसर सिन्हा का देथ के बात है, वो 1810 में जब कमलेसर सिन्हा मर गया, उसके बात और एक छोटा सा राजकुमार को उसने राज़ा बना दिया, जिसका नाम था चंद्रकंता सिन्हा, लार्श सेक्शन अप जो पीपल था, यानि उसके राज़े का जितना लोग था, बहुत सारे लोग उसको पसंद नहीं किया था, उस का नाम था, पानिमुआ, इसी वज़े से इस रेवलियन को, यानि इस रेवल को पानिमुआ रेवलिशन के नाम पर भी जना गया, लेकिन ये जो रिवोल्ट है, उसको वो स्ट्रोंग हैंड़ेटली सप्रेस कर दिया, यानि उसको दबा दिया, जब चंद्रकंता सिन्हा, आ जिसका नाम था सत्राम, उसने सत्राम को सारेंग्या फुकन का भी दरजा दिया, और अपने बगल में, राजा के बगल में, यानि उसको बेठने का भी जगा दिया, धिरे धिरे सत्राम भी बहुत एरगंट होने लगे, वो किसी का पात नहीं सुनता था, उसने यहां तक लिया कि वो बुरा गोहाई से चुटकारा पाले, लेकिन अर्लियर कंस्पिरेसी के जैसा ही उसका जो प्लोट था, उसका जो प्लानिंग किया था, वो डिक्टेट हो गया, फिर उसका जो कंस्पिरेशन है, उसको खतम कर दिया गया, वो नहीं कर पाया, फिर जैसे तैसे वो सत्राम जो है यहां से भाग गया वो भागने के बाद नामरुप पहुँच गया जहां पर नागा मिस क्रियंस ने उसको मार डाला next cause था conflict between बदनचंद्र बरफुकन and पुर्णानंद बुरा गोहाई next जो बदनचंद्र बरफुकन है वो दानदुआ द्रो जो हुआ था उसका involvement में suspicious था इसी वज़े से उसका जो पुर्णानंद और बदन के बीच में जो relation था वो खराब होने लगा इसी वज़े से बदनचंद्र को कालिय भूमरा ने replace किया as a new बरफुकन लेकिन बात में पुर्णानंद बुरा गोहाई को ये भी मालूम चला कि बदन जो बरफुकन था वो सत्राम के साथ उसके एगेंस में plot करने में साथ था यानि उसके एगेंस में जो पहले एक incident हो गया एक conspiracy हुआ था उसमें वो बदनचंद्र ने कालिया भुमुरा भी मतलब साथ में था बदनचंद्र ने कालिया भुमुरा लेकिन पूर्णानंद का जो बेटा है रेशा नाती वो बदनचंद्र के बेटी के साथ विवा हुआ था जिसका नाम है पीजो गाभरू उसके कारण उन लोगों का जो इंप्रूपेंट था या यानि कालिया भुमुरा का देथ हो गया फिर से बदनचंद्र को बरफुकन के तोर पर गुहार्टी में एपॉइंट किया गया लेकिन जो बदनचंद्र था वो उप्रेशिव होने लगा और यहां तक कि उसने गोल्ड और सिल्वर जो था मैखा में उसका भी मिस यूस किया यानि उसका भी अच्छी तेरे किसे इस्तिमाल नहीं किया धीरे धीरे वो जो इन्हाविटेंस अफ गौहार्टी था उसके एगेंट्स में मीजरेबल मितलब क्रियेशन किया जो पब्लिक था उन लोगों को मीजरेबल उन लोगों का सिटुएशन और भी मिजरेबल कर रहा जब बुरा गहाई ने ओपियम के एगेंस में प्रोहिबीट किया था यानि ओपियम का यूज को मना किया था और जो हेल्थ था पीपल का वो खराब हो रहा था तो बर्फुकन ने इस ओर्डर को भी नहीं माना उसने यहां तक की बुरा गहाई का जो ओर्डर है उसको नेगले हो गया बात में जो बदन चंद्र का जो बिहेवियर था उसको हजम नहीं कर पा रहा था इसी वज़े से बुरा गहाई ने उसको रिमूव करने को दिसाइड किया फिर बर्फुकन को यहां अपना यह सीट छोड़ कर उसको भागना परा बैंगल भागना परा यहां तक कि उ उसका जो बेटी है उसने उसको बिफोर हैं वांड भी दिया बदन चंद्र फिर वेस्ट पेंगल जाकर डेविट स्कोट के साथ मिला रंगपूर पे बिफोर हीस अराइवल इन कैलका था उसने ब्रिटिस आर्मी से रिक्वेस्ट किया ताकि उसको आर्मी को दे और किंग च गेनरेल था उसने उसका एफिल को रिफ्यूस किया क्योंकि वो लोग इंटरनल एफेर्स अफ दे स्टेट में वो लोग इंटर्फियर करना नहीं चाह रहा था और एक बात ब्रिटिस कब्मेंट को अल्रेडी मालुम था कि पूर्णानंद बुरा गोहाई जो था वो बहुत लॉयल और कमिट्मेंट है अपने ड्यूटी के टूर्ट इसलिए उन लोगों ने बदन चंद्र को उसके एगेंट्स में हेल्प करने से मना कर दिया थार्ड नमबर पॉइंट पर हम परेंगे कि किस प्रकार बर्णीस ने इंटर्फर किया जैसे कि ब्रिटिश ने अल्रेड आमारा पूरा जो कैपिटेल है बर्मा का वहाँ पर चला गया और जो किंग था वो किंग से बुरा गोहाई का जो टैरेनी है यानि बुरा गोहाई का जो क्रुएल रूलिंग पावर है उसको खतम करने के लिए उसका आर्मी का रिक्वेस्ट मंगा यानि हेल्प मंगा बर्म जो है frontier को extend करना चाह रहा था इसी वज़े से उसने अपना जो ruling power था यानि अपना जो kingdom था उसको और भी extend कर पाया यहाँ तक कि मनिपूर और कचार में उसने westward policy को अपनाया expansion का क्योंकि बर्मा तो हमारे east के तरफ होता है तो इंडिया का वुआ पर जो मनिपूर और कचार है उसके उपर भी वो expand करने लगा उसका जो occupation है अराकान यानि रिपिटेट एटेक्ट वो मनिपूर पर बार बार अपना expansion करने के लिए अपना kingdom को expand करने के लिए बार बार हमला कर रहा था और जो बर्मिस king है असाम को अपना main military base बनाना चाह रहा था ताकि वो लोग English पे हमला कर सके और जग capture of आकारान हुआ है in 1784 में during the tenor of king bodo पाया वो लोग entire bay of bengal में अपना supremacy बना पाया from margui island to chategram port बर्मिस का जो autocratic rule था इसकी बज़े से आकरानिस लोग को वहां से move करके British territories of bengal में आकर refugee के तोर पर रहना परा और इस तरब बर्मिस king जो है बदो पाया वो fruitlessly pressure दिया British government के उपर की वो refugees को दुबारा उसको भेज दे यह issue जो है एक tension मना दिया between Burmese and English के बीच में और इसी tension की वज़े से बदन चंद्र का जो help था वो Burmese से मांगना वो in February of Chandrakanta वो Burmese king के लिए advantage लगने लगा इसलिए वो बीना plan के यानि बीना planning के उसका कोई plan नहीं था असाम को take over करने का लेकिन उसने सिर्फ military army को बदन चंद्र के जो दे दिया यानि बदन चंद्र को military help दे दिया against पुर्णानंदा लेकिन वो एक opportunity के लिए रूक रहा था था कि वो directly हमला कर सके असाम पे और दुसरी तरफ रंगीली एडियू जो है जो आसमिस queen था जो बर्मिस king के शर्षादी हुआ है जो बदन चंद्र का आंटी भी था उसने king को भी help मांग दिया बदन चंद्र के लिए इसी वज़े से उसको बहुत आसानी से बर्मिस का help मिल गया तो आज का वीडियो इतना तक ही है तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए ताकि आगे का वीडियो हमें मिल सेके तो मिलते हैं अगले वीडियो पर धन्यवाद